नमस्कार दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे मांगलिक दोश के बारे में काफी लोग अपने जीवन में इस परिशानियों का सामना करते हैं विवाह में देरी होना या फिर विवाह के बार बहुत ज़ादा लड़ाई जगड़े होते रहना ये सबी चीजें मंगल दोश के कारण होती हैं किसी की कुंडली में भरपूर मंगल दोश होता है तो किसी की कुंडली में आंशिक यानि की आदा मंगल दोश होता है तो इससे भी जीवन में परेशानी, स्ट्रगल हमेशा ही बना रहता है। कोई भी काम आप करेंगे तो उसमें आपको बहुती जादा दुखी होना पड़ जाता है। या फिर बहुती ज़ादा स्ट्रगल करनी पड़ती है। मंगल दोश के कारण आए दिन कुछ न कुछ होता रहता है, क्योंकि मंगल दोश व्यक्ति की लाइफ में जिंदगी में स्ट्रगल को बनाए रखता है। कुछ लोगों को बहुती ज़ादा चोड़ तो लगती रहती है, लेकिन यह भी मंगल दोश के कारण ही होता है। तो ऐसे में आपको विशेश बातों का ध्यान रखना बहुती जरूरी होता है। यदि आप मंगल दोश से जुड़े हुए उपाई करते हैं, तो आपके जीवन से मंगल दोश के जितने भी बुरे प्रभाव होते हैं, वो खत्म हो जाते हैं। और उससे होने वाले स्ट्रगल दुख नहीं आते हैं। वैसे तो मंगल दोश बहुती ज़ादा नुकसान पहुँचाता है। लेकिन यदि आप इससे जुड़े हुए उपाई करते हैं, तो फिर मंगल दोश का आपके जीवन के उपर कोई भी असर नहीं पड़ता है। तो चलिए जानते हैं, आप अपनी कुंडली में अपने जीवन में मंगल दोश को कैसे दूर कर सकते हैं। इसका सबसे बहतर उपाई ये है कि जिस व्यक्ति की कुंडली में मंगल दोश होता है, उसको मंगल के दिन गुड़ को खरीद कर रखना चाहिए। जिस व्यक्ति की शादी हो गई है, उस व्यक्ति को अपने जीवन साथी को उसमें से थोड़ा सा गुड़ अपने हाथों से अपने जीवन साथी को खिलाना चाहिए। ऐसा करने से मंगल दोश से होने वाले दुश परभाब दूर हो जाते हैं और आपस में लड़ाई जगड़ा बिल्कुल भी नहीं होता है। आपस में प्यार बनने लगता है। आपको रक्तदान जरूर करना चाहिए। जितने लोगों की कुंडली में मंगल दोश भरपूर होता है उनको साल में एक बार रक्तदान जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से मंगली दोश के जितने भी दुर प्रभाव होते हैं वो आपके जीवन पर नहीं पढ़ते हैं। पर आपके सबी कारे असानी से होने रखते हैं। मंगल दोश के कारण जीवन में परेशानिया, स्ट्रगल बना रहता है। तो जो भी उपाए हमने आपको बताया है उसमें से कोई भी उपाए आप कर सकते हैं। इसी के साथी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पर संद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिष्टदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहल पहुंच सके, धन्यवाद दोस्तों